Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे MCQs questions previous year के बनाए जा रहे हैं, जिससे आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक खेल समाजशास्त्र यानी sports sociology से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, उसको यहाँ पे आज इस एपिसोड में रख रही हूँ। एंड दोस्तों, यह सीरीज नंबर 36 है। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र किसका अध्ययन है? मानव व्यवहार का, मानव शरीर का, मानव समाज का कि मानव प्रदर्शन का? Option number C correct answer, समाजशास्त्र मानव समाज का अध्ययन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी, कौन किसी व्यक्ति पर समूह के प्रभाव का उदाहरण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन किसी व्यक्ति समूह के प्रभाव का उदाहरण नहीं है? अल्पसंख्यक प्रभाव, निर्व्यक्तिकरण, सामाजिक सुगमीकरण, सामाजिक स्वयं स्वयंचारण। दोस्तों, इसमें option number A correct answer है अल्पसंख्यक प्रभाव। यह किसी व्यक्ति पर समूह के प्रभाव का उदाहरण नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अल्पसंख्यक प्रभाव सामाजिक प्रभाव का रूप तब होता है जब अल्पसंख्यक समूह का कोई सदस्य अल्पसंख्यक के विश्वास या व्यवहार को स्वीकार करने के लिए बहुमत को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसडीआर एक समाज के स्वस्थ उत्तरजीविता के लिए उपयोगी है। आईएसडीआर का पूर्ण रूप क्या है? इसका फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा है, जो समाज के स्वस्थ उत्तरजीविता के लिए उपयोगी है। तो इसका फुल फॉर्म होता है option number A correct answer है international strategy for disaster reduction.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गौण स्रोत है? सचित्र रिकॉर्ड, मैकेनिकल रिकॉर्ड, व्यक्तिगत रिकॉर्ड, पाठ्य पुस्तकें। तो दोस्तों इसमें option number D correct answer है पाठ्य पुस्तकें, क्योंकि दोस्तों प्राथमिक स्रोत जो होते हैं वो किसी घटना, वस्तु, व्यक्ति या कला के कार्य के बारे में प्रत्यक्ष प्रमाण देते हैं। यहाँ पे सचित्र रिकॉर्ड, मैकेनिकल रिकॉर्ड तथा व्यक्तिगत रिकॉर्ड प्राथमिक स्रोत के एग्जाम्पल्स हैं, जबकि गौण स्रोत प्राथमिक स्रोतों की व्याख्या, वर्णन, विश्लेषण, मूल्यांकन आदि प्रक्रियाओं से संबंधित होते हैं। जैसे कि पाठ्यपुस्तकें, शब्दकोश, किसी घटना के पश्चात पत्रिकाओं का समाचार पत्रों के लेख आदि गौण स्रोत यानी सेकेंडरी सोर्स के एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनौतीपूर्ण शोध प्रश्न केवल उन लोगों द्वारा चुने जाते हैं जो बौद्धिक क्षमता वाले हों या सर्वोत्तम मार्गदर्शन प्राप्त किए हों या उनके पास संसाधन हो या समय से पहले जो सोच सकते हों। कौन लोग किस लोगों द्वारा, कौन किस प्रकार के लोगों द्वारा चुनौतीपूर्ण शोध प्रश्न चुने जाते हैं? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों, बौद्धिक क्षमता वाले। बौद्धिक क्षमता में सब कुछ आ जाता है, इसलिए बौद्धिक क्षमता वाले लोग चुनौतीपूर्ण शोध प्रश्नों को चुनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी शोधों का अंतिम उत्पाद क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी डी, जानकारी में बढ़ोतरी। दोस्तों सभी शोधों का अंतिम लक्ष्य क्या होता है कि हम ज्यादा से ज्यादा उस चीज के बारे में जानकारी जान सकें, यानी जानकारी में बढ़ोतरी करना ही सभी शोधों का अंतिम उत्पाद होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी अधिकांश शोधकर्ताओं ने प्रयोगात्मक शोध विधि को सबसे विश्वसनीय, उद्देश्यपूर्ण, सटीक एवं सही विधि माना है, क्योंकि यह इसकी रूपरेखा की मांग है। क्वेश्चन कह रहा है कि अधिकांश शोधकर्ता जो हैं वो प्रयोगात्मक शोध विधि को सबसे अच्छा, सबसे विश्वसनीय, सबसे उद्देश्यपूर्ण और सबसे सटीक सही विधि माना है। किसको? प्रयोगात्मक शोध विधि को, क्योंकि यह इसकी रूपरेखा की मांग होती है। क्या है? बहुत परिष्कृत उपकरणों का उपयोग किया जाता है कि शोध प्रक्रियाओं को संभालने के लिए अत्यधिक प्रशिक्षित शोधकर्ता की जांच के तहत घटना का नियंत्रित अवलोकन होता है कि जानकारी में बढ़ोतरी। तो दोस्तों यहाँ पे Option number C correct answer हो जाएगा, जहां जांच के तहत घटना का नियंत्रित अवलोकन होता है, इसलिए अधिकांश शोधकर्ताओं ने प्रयोगात्मक शोध विधि को सबसे विश्वसनीय, उद्देश्यपूर्ण, सटीक और सही माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी एक लक्ष्य पर विभिन्न व्यक्तियों की कोशिश के सामंजस्य के प्रयास को कहते हैं। तो दोस्तों किसी विशेष लक्ष्य के विभिन्न व्यक्तियों की कोशिशों के सामंजस्य प्रयास को प्रबंधन कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि दोस्तों उचित प्रबंधन के माध्यम से ही किसी एक लक्ष्य पर विभिन्न व्यक्तियों की कोशिश से सामंजस्य बनाकर लक्ष्य को सरलता से प्राप्त किया जा सकता है, क्योंकि प्रबंधन द्वारा ही विभिन्न व्यक्तियों के कार्यकर्ताओं के अनुसार लक्ष्य प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध के दृष्टिकोण में निम्नलिखित विषयों में से किस विषय के लिए बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता है? शिक्षा, स्वास्थ्य, मनोरंजन, शारीरिक शिक्षा और खेल। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही है, शारीरिक शिक्षा और खेल में के लिए बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। Option number D correct answer. Next question है कि विशिष्ट एवं स्पष्ट तरीका जिससे ध्येय को प्राप्त कर सकते हैं, ध्येय यानी लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। क्या है विशिष्ट और स्पष्ट तरीका जिससे अपने ध्येय यानी कि लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं? सिद्धांत है कि उद्देश्य है कि प्रयोजन है कि लक्ष्य है। जैसा कि दोस्तों विभिन्न छोटे-छोटे लक्ष्य निर्धारित करके, उद्देश्य निर्धारित करके उसको पूरा छोटे-छोटे टास्क को पूरा करते करते अंतिम लक्ष्य पर पहुंचा जाता है। यहाँ पे सभी उद्देश्य एक विशेष लक्ष्य की ओर, विशेष ध्येय की ओर जाते हैं। तो विशिष्ट एवं स्पष्ट तरीका है लक्ष्य तक प्राप्त करने के लिए, ध्येय को प्राप्त करने के लिए। Option number B correct answer, उद्देश्य। यानी किसी कार्य जैसे कि शारीरिक शिक्षा या व्यायाम करना या इन्हें जाने समझने का उद्देश्य एक ध्येय को प्राप्त करना होता है। यह ध्येय कुछ भी हो सकता है, जैसे मजबूत शारीरिक स्थिति या अच्छा मानसिक स्वास्थ्य या किसी प्रतियोगिता में सर्वोत्तम प्रदर्शन करना। तो इसके लिए पहले हम छोटे-छोटे उद्देश्य बना करके वहां तक पहुंचने का बहुत सारी योजना या उद्देश्य बनाते हैं, उस पर काम करते हैं, तब अंतिम लक्ष्य पर पहुंच पाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन राष्ट्रीय खेल संगठन व्यावसायिक खेल यानी प्रोफेशनल स्पोर्ट्स का प्रतिनिधित्व करता है? तो दोस्तों यहाँ पे option number B correct answer हो जाएगा, board of control for cricket in India. यानी भारत में board of control for cricket in India व्यावसायिक खेल का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था है जो पूर्व में, पूर्व में अपने को एक परोपकारी संस्था के रूप में प्रदर्शित करती रही और कर में छूट हासिल करती रही थी, लेकिन भ्रष्टाचार और व्यापक वित्तीय अनियमितताओं के कारण विवादों में घिरने के कारण कर विभाग द्वारा वर्ष 2007-8 में इस संस्था पर कर में छूट को समाप्त कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगठन के प्रकार को ध्यान दिए बिना इसका सदैव कार्य है। संगठन के प्रकार को ध्यान दिए बिना इसका सदैव कार्य है, क्या है? कार्य को संपादित करना या आदर्श जिस पर गर्व हो या सामाजिक उद्देश्य या शिक्षित करना। तो संगठन के प्रकार को ध्यान दिए बिना इसका संगठन का सदैव कार्य क्या है? सामाजिक उद्देश्य। सामाजिक उद्देश्य से किसी कई सारे व्यक्तियों का इकट्ठा होकर के कार्य करना वही संगठन होता है। संगठन के प्रकार को ध्यान दिए बिना इसका कार्य से तो सामाजिक उद्देश्य से संबंधित होता है। संगठन वह सामाजिक व्यवस्था या युक्ति है जिसका एक लक्ष्य होता है, जो अपने कार्यों की समीक्षा करते हुए स्वयं का नियंत्रण करती है तथा अपने पर्यावरण से जिसकी अलग सीमा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी परिकल्पना सीखने के सामाजिक पहलू को बताता है? इसमें से कौन सी परिकल्पना ऐसा है जो सीखने के सामाजिक पहलू को बताता है? ट्रायल एंड एरर, अवलोकन, अंतर्दृष्टि, सूचना प्रक्रम। तो दोस्तों ट्रायल एंड एरर, अंतर्दृष्टि, सूचना प्रक्रम या आप स्वयं तक ही सीमित रह सकता है, लेकिन अवलोकन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हम सदैव अपने चारों ओर होने वाली क्रियाओं, घटनाओं का अवलोकन करते हैं, देखते हैं। यही परिकल्पना हमें सीखने के सामाजिक पहलू को बताता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य परिकल्पना को जाना जाता है। तो यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा, अंतररहित परिकल्पना। शून्य परिकल्पना को जाना जाता है अंतररहित परिकल्पना। दोस्तों, किसी सांख्यिकी परीक्षण में एक सामान्य दृष्टिकोण यह होता है कि प्रेक्षित परिणाम को एक निश्चित परिकल्पना के सापेक्ष समझा जाता है, जिसे शून्य परिकल्पना कहते हैं। या शून्य परिकल्पना सदैव एक अंतररहित स्थिति को व्यक्त करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा कि समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है? सामाजिक संबंधों के इसी जाल को हम समाज कहते हैं। इस परिभाषा को दिया है दोस्तों option number A correct answer है मैकाइवर और फेज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन और खेलों की सक्षमता का क्या आधार समझा जाता है? जीवन और खेलों की सक्षमता का आधार क्या समझा जाता है? यहाँ पे option number D correct answer हो जाएगा, शारीरिक नियंत्रण और न्यूरोमस्कुलर सामंजस्य। शारीरिक नियंत्रण और न्यूरोमस्कुलर सामंजस्य जो है जीवन और खेलों की सक्षमता का आधार है। न्यूरोमस्कुलर सामंजस्य का संबंध इस बात से है कि यह किस प्रकार सक्षमता के साथ पेशियों को किसी विशिष्ट कार्य हेतु संलग्न करता है। न्यूरोमस्कुलर तंत्र शरीर में दो प्रकार से सामंजस्य स्थापित करता है, इंट्रामस्क्युलर सामंजस्य और दूसरा इंटरमस्क्युलर सामंजस्य द्वारा। ये दोनों प्रकार के सामंजस्य शरीर में जितने ही उन्नत होंगे उतने ही ये हमारे जीवन के कार्यकलापों अथवा खेल कूद की क्षमता के लिए लाभदायक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल भावना जैसा नैतिक मूल्य खिलाड़ी किससे ग्रहण करता है? तो दोस्तों यहाँ पे option number B correct answer हो जाएगा, शिक्षक और प्रशिक्षक यानी कोच से। ठीक है, खिलाड़ी खेल भावना और जैसे नैतिक मूल्य किससे ग्रहण करता है? शिक्षक और प्रशिक्षक यानी कोच से। Option number B correct answer. खेल भावना जैसा नैतिक मूल्य खिलाड़ी अपने शिक्षक और प्रशिक्षक यानी कोच से ही ग्रहण करता है। किसी भी खेल प्रतियोगिता में भाग लेने वाले खिलाड़ियों के प्रशिक्षक उन्हें ऐसा प्रशिक्षण देते हैं कि जीत या हार किसी भी दशा में खिलाड़ी अपने मनोबल को बनाए रखने, रखते हुए अपने प्रदर्शन को में खेल भावना बनाए रखता है। किसी भी टीम के बेहतर प्रदर्शन में उसके शिक्षक या प्रशिक्षक को इन्हीं कारणों से विशेष श्रेय दिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचार पत्र, टीवी एवं प्रदर्शनी किसके मुख्य साधन हैं? तो ये किसके मुख्य साधन है? जनसंपर्क के। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। जैसा कि आजकल टेक्निकल युग में कई सारे टेक्निकल चीजें आ गई हैं इंटरनेट के आने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोरंजन उपलब्ध कराने वाले अभिकरण कितने प्रकार के हैं? इसका option number B correct answer चार। मनोरंजन उपलब्ध कराने वाले अभिकरण चार प्रकार के हैं। कौन कौन से? शासकीय, स्वयंसेवी, निजी अभिकरण तथा व्यापारिक अभिकरण। ये चार साधन है, शासकीय, स्वयंसेवी, निजी और व्यापारिक अभिकरण। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम जो नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।